गुड मॉर्निंग बच्चों। तो देखिए, कल हमने लास्ट डे पंद्रह तक के क्वेश्चन किए हैं, आज देखिए सोलह से लेके तेईस तक के क्वेश्चन हैं। तो इंग्लिश मीडियम वाले ये क्वेश्चन देख लेना किस तरह से लैंग्वेज लिखी गई है, कोई खास ऐसा कुछ है नहीं अंतर, ठीक है। बुक आपके पास होगी और हिंदी मीडियम वाले भी अपना हिंदी में देख लेंगे। ये रहा, ठीक है, ये रहा, बाकी मैं ये भेज दूंगा और बुक होगी मेरे ख्याल से सबके पास, तो उससे सब देख सकते हैं कि क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन किस तरह से लिखा गया है। बाकी मैं पढ़ाते वक्त समझाता ही हूँ कि क्या चीज़ें हैं, ठीक है। और जिसमें समझ में नहीं आएगा वापस यहीं पर आएंगे और देखेंगे इन क्वेश्चन को। बाकी ये फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी थ्री तक आज कंप्लीट करने वाले हैं और कल इसके क्वेश्चन से मिलेंगे आपको। चलिए, तो सिक्सटीन से लेकर, ठीक है, फिफ्टीन तो करा दिया था, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन, तो ये रहा सिक्सटीन्थ क्वेश्चन। क्या कह रहा है इस पर आपको cos y equals to x cos A plus y दिया गया है और कॉस ए की वैल्यू क्या नहीं है, वन और माइनस वन के इक्वल नहीं है कह रहा है। इसका कोई खास यूज फिलहाल है नहीं, यूज है आपका इसका। आपको ये एक इक्वेशन दी है और आपसे कह रहा है कि d y by d x equal to ये चीज़ प्रूव करो, इतना निकाल के दिखाओ, सिद्ध कीजिए, यानी प्रूव that ये। तो अब आपको अवकलन करना पड़ेगा फिलहाल नॉर्मली। तो हमने कॉस वाई इक्वल्स टू ये दिया है, तो हमने सीधे एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर differentiate with respect to x किया, तो कॉस वाई का माइनस साइन वाई हुआ और फिर वाई का भी होगा तो d y by d x हुआ, ठीक है। उसके बाद यहाँ गुणा वाला नियम लगा, पहला फलन दूसरे का अवकलन प्लस दूसरा फलन पहले का अवकलन, ठीक है, ये रहा गुणा you into we वाला। उसके बाद आगे बढ़े तो x cos A plus y का minus sine A plus y होगा, तो माइनस आगे लिख लिया है ये, फिर अंदर ए प्लस वाई का भी होगा, ए का जीरो वाई का d y by d x, ठीक है, और कॉस ए प्लस वाई ये रहा, एक्स का वन होता है तो इसको कुछ किया नहीं। आगे बढ़े, उसके बाद हमने क्या किया, वाई वाले एक साथ लाए, एक तो ये है वाई वाला, एक ये है, तो इसको इधर ले आए आगे साइड पर, ठीक है। तो देखिए ये माइनस का है और आगे आएगा तो प्लस का हो जाएगा, ये रहा, और ये अपनी जगह पर बना हुआ है और ये भी बना हुआ है। अब इन दोनों में हमने d y by d x common ले लिया, तो अंदर ये चीज़ रही और बराबर में ये चीज़ रही। अब जरा ध्यान देना, d y by d x equals to इसको अगर मैं नीचे भेज दूँ इसके, तो क्या होगा, देखिए ये वाई वाला है, ये वाई वाला है, ये वाई वाला है, ये एक्स वाला है, तो इसको भी वाई वाला बदलना है, वाई में बदलना है। क्वेश्चन में आपको दिया गया है cos y equal to x into cos A plus y, तो आपको इस एक्स को हटाकर वाई में लाना है। तो यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे, एक्स क्या आ जाएगा, ये अपॉन में चले जाएगा, तो cos y upon cos A plus y, तो आपने एक्स की जगह पर ये रख दिया बड़ा, अब बस सारे वाई वाले हो गए, ठीक है। उसके बाद क्या किया, एक तो ये टर्म है, एक ये है, इसके अपॉन में वन है, इन दोनों का एलसीएम लिया कॉस ए प्लस वाई, तो कॉस ए प्लस वाई यहाँ भी आ जाएगा और इस तरह से आपका एलसीएम लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप ज़रा ऊपर देखोगे तो साइन सी माइनस डी का फॉर्मूला क्या होता है, sine C cos D minus cos C sine D, ये होता है। यहाँ आप देख रहे होंगे sine C cos D minus cos C sine D, ये इस तरह से हो रहा है। सी क्या है यहाँ, ए प्लस वाई, और डी क्या है, वाई। तो आप इतने बड़े हिस्से को, इतने बड़े हिस्से को इतना छोटा लिख सकते हैं, तो हमने यही काम किया है।
इस बड़े से हिस्से को ये छोटा लिखा है, यानी इस बड़े से हिस्से को ये छोटा लिखा है साइन के रूप में। सी क्या है, सी माइनस डी, सी है यहाँ ए प्लस वाई और डी है यहाँ वाई, तो A plus Y minus Y, ठीक है। फिर क्या हुआ, वाई वाई कैंसिल हो गया, ये रहा, और बचा क्या साइन ए, ये रहा, और D Y by D x निकाल तो साइन ए अपॉन में चल जाएगा। ये आपका आंसर प्रूव्ड हो गया, cos square A plus Y sine A, तो यही निकालना था, तो इस तरह से आएगा। समझ रहे हो ना, इंपॉर्टेंट कहाँ पर है, जहाँ पर इंपॉर्टेंट है वहाँ स्टार लगा लेना, मैं बताता हूँ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है स्टार लगा लेना इस वाले पॉइंट पर, क्योंकि आपको पता है एक्स की जगह पर आपको ये वाई के रूप में क्रॉस क्वेश्चन से ही वैल्यू रखनी है, तभी ये आगे सॉल्व हो पाएगा, नहीं तो होगा ही। ठीक है, समझ गए होगे। चलिए फिर अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, सेवनटीन्थ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। एक्स की वैल्यू दी है, वाई की दी है, d two y d x two निकालो कह रहा है। पहले तक का आप d y by d x निकालो कहता था, तो आप इसको इससे d x by d t निकालते थे, इससे d y by d t निकालते थे, और टू को वन से डिवाइड करते थे तो आंसर आया था। लेकिन अब यहाँ पर दो तरीके हैं, एक तो जो मैं कराऊंगा कि आप यही काम करो सेम और इसको डिवाइड करो और d y by d x आ जाएगा, फिर दोबारा उसका अवकलन करो तो d two y d x two आएगा। दूसरा तरीका है कि आप d x by d t निकालो, फिर दोबारा अवकलन करके d two x d t two निकाल दो और यहाँ d two y d t two निकाल दो, फिर आप भाग दो तो तुरंत आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो दो काम कर सकते हो आप, लेकिन दूसरा वाला काम मैं फ़िलहाल बताऊं तो जो मैं कह रहा हूँ एक बार ज़रा दोबारा देखना, ये गलत गलत हो जाएगा आपका। D x by d t निकाला, d two x d t two निकाला, और यहाँ d y by d t निकाला, d two y d t two निकाला। अब अगर आपने भाग दिया तो गलत हो जाएगा। कैसे आप भाग दोगे, क्या आएगा, d two y upon d two x आएगा, ध्यान देना, d two y upon d two x, जबकि निकालना क्या है, d two y upon d x two. तो इसलिए आप क्या करोगे ना, d x by d t निकालते हैं इससे और d y by d t निकालते हैं, दोनों को एक दूसरे से डिवाइड करते हैं और d y by d x मिल जाएगा हमको। ठीक है, ये मिल जाएगा। फिर इसका अवकलन करके फिर d two y d x two निकाल देंगे। वो वाला तरीका मत करना, गलत हो जाएगा। चलिए फिर करते हैं, एक्स इक्वल्स टू ये है, वाई इक्वल्स टू ये है, टी के सापेक्ष अवकलन करेंगे, differentiate with respect to t, तो इससे क्या होगा, d x by d t, a ऐसा रहा, कॉस टी का माइनस साइन टी, यहाँ पर गुणा का नियम लगेगा, देखो टी पहला फलन, साइन टी दूसरा, टी हो गया साइन टी का कॉस टी, फिर साइन टी आएगा और टी का वन। ठीक है, ये आपका गुणा वाला नियम लगा है इतने हिस्से पर, ये आया। ऐसे ही आगे देखा तो ये कि कट गई, माइनस साइन टी कॉस है प्लस साइन टी, और बचा क्या ए टी कॉस टी, तो ए टी कॉस टी समीकरण एक हो गया। ऐसे वाई वाले को करेंगे, ए रहेगा साइन टी का कॉस टी, ये देखो फिर से गुणा वाला नियम, टी हुआ साइन कॉस टी का माइनस साइन टी, फिर कॉस टी आएगा और टी का वन।
फिर आपने जैसे ब्रैकेट हटाया तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया पहला, और दूसरा वाला आपका माइनस हो गया ये कॉस टी वाला। फिर कॉस टी कॉस टी कट जाएँगे और बचा क्या, ए टी साइन टी, ठीक है। अब भाग देते हैं दो को एक से, तो भाग देने पर सीधे d y by d x equal to क्या आ गया, इधर के सारे कट गए तो sine t upon cos t आया, जो कि टेन टी के इक्वल होता है, और हमारा आंसर टेन टी आया अभी फिलहाल। अब दोबारा से एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे, अब एक्स के सापेक्ष करेंगे, टी के नहीं करेंगे, ध्यान देना, क्योंकि नीचे ये डी एक्स है, ठीक है। तो d two y d x two आएगा, और एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो जैसे ही आपने किया तो टेन टी का तो सेक स्क्वायर टी हो गया, टेन एक्स का सेक सेक स्क्वायर एक्स होता है, ठीक है। और साथ में ही अब आप ध्यान दो कि आप टी का कर रहे हो, टी के सापेक्ष नहीं एक्स के, तो टी के सापेक्ष नहीं, आप टी का कर रहे हो एक्स के सापेक्ष, तो d by d x of t आएगा, यानी d t by d x हो जाएगा, समझ रहे हो ना। टेन एक्स टेन टी का सेक स्क्वायर टी, फिर टी का भी करना पड़ेगा d t by d x, वो भी एक्स के सापेक्ष, टी के करते तो वन होता, समझ गए, ये बात है। अब आगे देखते हैं, इतना आ गया। अब देखो जब समीकरण एक में ऊपर पर हमने यहाँ पर आपने ये देखो जहाँ पर d x by d t है, ये निकाला है ए टी कॉस टी। अगर मैं उल्टा का निकालो कहूँ d t by d x निकालो, इसका उल्टा करो तो यहाँ पर भी वन अपॉन में आ जाएगा नहीं, इस तरह से। तो इस तरह से हमारा d t by d x one upon a t cos t होगा। तो मैंने लिखा है कि ये समीकरण एक था और उल्टा करने पर इसका उल्टा हो गया, तो यहाँ पर रखने के लिए ये चीज़ आ गई। अब जो ये कॉस टी है ऊपर आएगा तो सेक टी बन जाएगा, बाकी सेम वही है जहाँ था, ठीक है। उसके बाद अब ये सेक स्क्वायर टी और सेक टी क्या हो जाएँगे, सेक क्यूब टी हो जाएँगे अपॉन ए टी। तो ये आपका आंसर आ गया d two y d x two sec cube t upon a t. Important कहाँ पर है, इम्पोर्टेंट है आपका सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कि आप जब पहले d y by d x निकालना है आपको, फिर जब टी के सापेक्ष करते हो तो यहाँ पर d t by d x भी आएगा, यहाँ पर स्टार लगा लेना और इसका मान फिर ऐसे निकाल कर रखना पड़ेगा और तब आपका ये आंसर आएगा। अच्छा क्वेश्चन था, समझ गए होगे सभी। आगे बढ़ते हैं फिर अठारहवें क्वेश्चन पर। आपसे कह रहा है एफ एक्स की value mod of x cube है, एफ डबल डैश एक्स से निकालो। अब ध्यान दो, अगर मॉड एक्स होता तो मॉड एक्स का मतलब आप जानते हो कि एक्स होता है कब, जब x greater than equal to zero होता है। माइनस एक्स होता है कब, जब एक्स लेस देन जीरो होता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्यूब कर लूँगा तो यहाँ भी एक्स का क्यूब एक्स क्यूब ही आएगा और माइनस एक्स का क्यूब करोगे तो माइनस एक्स क्यूब आएगा। तो इसलिए हमने ये जो है देखिए ऐसे ही लिखा है यहाँ से, आया समझ में। मॉड ऑफ एक्स क्यूब को कैसे लिखोगे आप, इस तरह से लिखोगे। तो ये लिख दिया। अब करो अवकलन, आसान सा है मेरे ख्याल से, कुछ खास नहीं है। तो एक्स क्यूब का हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, बाकी सब सेम लिखा है। फिर दोबारा करोगे डबल डैश निकालना है आपको, तो थ्री एक्स स्क्वायर में एक घात आगे आएगी तो थ्री जा सिक्स एक्स और पावर एक कम हो जाएगी तो एक्स सिक्स एक्स रहेगा और नीचे माइनस सिक्स एक्स रहेगा। बस ये आपका आंसर है।
मुझे नहीं लगता कोई कठिन काम है, बस टफ इतना है कि इसको आप इस तरह से लिख पाते हो या नहीं। अगर ये लिख लेते हो तो फिर तो कोई भी वो आपको प्रॉब्लम होने वाली है नहीं। समझ गए ना? चलिए आगे बढ़ते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन की ओर को। उन्नीसवें क्वेश्चन में देखो आपको पिछले चैप्टर का एक चैप्टर था जो इलेवेंथ क्लास में फोर्थ चैप्टर गणितीय आगमन का सिद्धांत यानी मैथमेटिकल इंडक्शन। तो उस विधि से हम लोग जो सॉल्व करते थे, इस साल भी त्रिकोणमिति में, ट्रिग्नोमेट्री में विविध प्रश्नावली यानी मिसलिनियस एक्सरसाइज के अंदर इसके क्वेश्चन थे बहुत सारे। तो वहाँ पर भी मैंने आपको एक दो क्वेश्चन कराए थे और एक दो खुद करवाने को कहा था। तो वहाँ पर आपने ये किए होंगे। तो उससे कह रहा है कि उसके सिद्धांत से, जहाँ पर आपको पता है कि पहले स्टेप में एन इक्वल टू वन के लिए, दूसरे में एन इक्वल टू के के लिए, तीसरे में n equal to k plus one के लिए सिद्ध करना होता है आपको। तो आप कह सकते हो कि हाँ ये कथन क्या है, सत्य है, यानी ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। तो वही काम यहाँ करना है। तो लेकिन यहाँ पर करना किसके लिए है, इसके लिए कि x की पावर n का जो फॉर्मूला है वो एन एक्स की पावर n minus one होता है, तो हमको पता है। लेकिन इसको सिद्ध करो कह रहा है गणितीय आगमन सिद्धांत से। तो हमें पता है कोई खास काम है नहीं इतना। पहला स्टेप होता है n इक्वल टू वन के लिए, ठीक है। तो आपने एन के स्टेप वन में n for n equal to one, n one रखा यहाँ पर एन, एक्स की पावर वन, वन एक्स की पावर वन माइनस वन, ये ठीक है। उससे क्या हुआ कि x की पावर जीरो हो गई, किसी की पावर भी जीरो होती है तो उसका मान एक होता है, आया। अब बताओ क्या x का अवकलन एक के बराबर होता है? बिल्कुल होता है। X का अवकलन अगर x के सापेक्ष करोगे तो वन ही तो आएगा, यानी हमने लिखा जो सत्य है यानी विच इज़ ट्रू, तो एन इक्वल टू वन के लिए तो सिद्ध हो गया। अब एन इक्वल टू के के लिए मानना पड़ता है, वहाँ पर होता नहीं है, के के लिए मानना पड़ता है और तीसरे स्टेप में के प्लस वन के लिए दिखाना पड़ता है वहाँ पर, ठीक है। दूसरे स्टेप को खुद मानना पड़ता है। तो हमने एन इक्वल टू के के लिए माना, एक्स इक्वल टू के के लिए कथन सत्य है, यानी let the statement is true for x equal to k, ठीक है। तो हमने फिर जहाँ जहाँ एन था वहाँ वहाँ के रखा, एक्स की घात के, एन के की के, एक्स की घात के माइनस वन। तो देख रहे होगे कि के के रख दिया है, ये समीकरण दो हो गई। समीकरण एक ये हो गई जहाँ पर x का अवकलन वन निकाला था, जरूरत पड़ेगी इसकी इसलिए, ठीक है, और टू की भी जरूरत पड़ेगी इसलिए। अब x equal to k plus one के लिए किया तो आपको पता है कि जो स्टेटमेंट है वो d by d x of x की power n equal to n x की पावर एन माइनस वन है। अब के प्लस वन के लिए निकालो कहेंगे तो आप एल एच एस वाले हिस्से में रखोगे के प्लस वन और आर एच एस वाला हिस्सा निकाल के दिखाओगे के प्लस वन के साथ में, ठीक है। तो हमने खाली एल एच एस वाले में रखा एक्स की एन की जगह के प्लस वन, तो एक्स की घात के प्लस वन, बस सिर्फ इतना रखा। अब इसको हल करेंगे और आर एच एस को निकाल के दिखाएंगे। तो हमने इसको दो टुकड़ों में लिख दिया, एक्स की घात के और एक्स के रूप में। अब आपको पता है गुणा का नियम लगेगा, पहला फलन दूसरे का अवकलन, दूसरा फलन पहले का अवकलन, ठीक है। अब देखो जो d x d by d x of x है, समीकरण एक में इसका मान वन है, है अभी निकाला था। और जो d by d x x की घात के है, इसका मान के एक्स की घात के माइनस वन है समीकरण दो में, तो वहाँ से मान रख दिए। ये देखो इसका मान वन है और ये देखो इसका इधर वाले इस पूरे का मान क्या है आपका, के एक्स की पावर के माइनस वन है। तो हमने यही काम किया है और देखिए यहाँ पर के एक्स की पावर के माइनस वन और यहाँ वन रख दिया है और लिखा भी है समीकरण एक और दो से from equation one and two. आगे हल किया, ये तो यही रहा, एक्स की पावर वन ये है और एक्स की पावर के माइनस वन ये है, तो रखोगे तो पावर जुड़ जाएंगी ना, तो एक्स की घात one plus k, one plus k minus one, तो वन प्लस के माइनस वन हुआ, वन वन कट गया तो एक्स की घात के आया। फिर दोनों में से एक्स की घात के कॉमन ले लिया तो वन इधर वन बचा और इधर के बचा तो वन प्लस के बचा। ये सत्य है। क्यों सत्य है अब जरा बताओ, चलो एक बार यहीं पर करके दिखा देता हूँ मैं। ये आपको दिया था स्टेटमेंट, कथन दिया था एक्स की पावर एन का एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ठीक है। अब बताओ यहाँ पर के प्लस वन रखा था, यहाँ भी के प्लस वन वाला उत्तर आना चाहिए, तो हमने के प्लस वन रख दिया एन की जगह, एक्स की घात यहाँ k plus one minus one रखोगे तो वन वन कट जाएगा, के बचेगा। तो देखो क्या यही आया है, नहीं आया है, के प्लस वन एक्स की घात के आया है। हमने तो एल एच एस को सॉल्व किया था ना पूरे को, और आर एच एस अपने आप निकल गया, तो इसलिए हमने कहा जो सत्य है, ठीक है। अतः दिया गया कथन सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सत्य होगा जब तीनों में है तो, यानी hence the given statement is true for all real number, ठीक है। समझ गए होगे मेरे ख्याल से, आसान सा है, इतना टफ नहीं है। चलिए बीसवें प्रश्न की ओर चलते हैं। बीसवां कह रहा है sine A plus B equal to sine A cos B plus cos A sine B होता है, ये हमको पता है। तो आप कह रहा है कि इसका अवकलन करो, यानी उसका डिफ्रेंसिएशन करो और कॉसाइन का फॉर्मूला निकालो। कॉसाइन कहते हैं कॉस को, कॉसाइन का योग का सूत्र, यानी कॉस में भी योग का कॉस ए प्लस बी का जो सूत्र होता है वो निकाल के दिखाओ अवकलन करके। अब आपको ये चीज़ निकालनी है, ये चीज़ ध्यान रखनी है कि यहाँ पर चाहो तो लिख लेना साइड में अपने मन से, कॉस ए प्लस बी का सूत्र निकालना है, और आपको पता है ये होता है cos A cos B minus sine A sine B, ऐसा निकाल के दिखाओ बस, ये बोला है, और अवकलन करके निकालो, इसका डिफ्रेंसिएशन करो पूरे इसका स्टेटमेंट का। तो हमने कहा ठीक है फिर करते हैं, आसान है। तो इसका अवकलन क्या है एक्स के सापेक्ष, तो साइन का होता है cos, cos A plus B हो गया, फिर ए और बी का किया, ए का किया तो एक्स के सापेक्ष d by d x of A, और बी का किया तो d by d x of B. ऐसे इधर पर देखो गुणा का नियम लगेगा दोनों में, पहला फलन दूसरे का अवकलन, दूसरा फलन पहले का अवकलन। इधर भी गुणा का नियम लगेगा, पहला फलन दूसरे का अवकलन, दूसरा फलन पहले का अवकलन, ठीक है, इतना तो हो सकता है ना। आगे बढ़ेंगे, ये तो ऐसा ही रहा। इधर साइन ए कॉस बी का होता है माइनस साइन बी, और फिर बी का भी होगा तो d B by d x. ऐसे यहाँ कॉस बी और साइन ए का कॉस ए होता है, कॉस ए हुआ और ए का होगा फिर d A by d x. ऐसे यहाँ कॉस ए साइन बी का कॉस बी और बी का भी होगा d B by d x. ऐसे इधर साइन बी और कॉस ए का अवकलन होता है माइनस साइन ए और ए का भी होगा d A by d x. इतने आगे चारों।
ठीक है, अब क्या किया हमने, ए वालों को साथ लिख लिया। ये देखो cos A cos d A by d x, ये मतलब जिसमें d I d x of A है, और इसमें भी देखो d by d x of A है, ये है ना, इनको साथ लिख लिया। और जिनमें बी है, ये बी वाला है, ये लिखा है, और फिर ये बी वाला है, ये लिखा है, माइनस वाला बाद में लिखा है, प्लस वाला पहले। फिर इनमें ए और d A by d x common ले लिया इन दोनों में, और इन दोनों में d B by d x common ले लिया। ठीक है, बाकी अंदर वो हिस्सा बचा। अब आप देख रहे होगे एक ब्रैकेट में तो ये सेम चीज़ आ रही है ना, तो एक में तो ये आ गया और एक में d A by d x plus d B by d x आ गया। ठीक है, फिर आपको पता है ये कट जाएंगे और कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला बन जाएगा ये, यानी cos A cos B minus sine A sine B answer. ये चीज़ समझ में आई ना, जब यहाँ पर ये आया ना तो हमने क्या किया, एक टर्म ये है, एक ये है, इन दोनों में से ये बड़ा वाला हिस्सा ये बीच में जो है इसको कॉमन ले लिया ये, तो बचा क्या, d A by d x बचा और d B by d x बचा। ठीक है, इस तरह से किया और देखिए आंसर सेम आ गया। यानी हम अवकलन से कुछ भी कर सकते हैं, फॉर्मूले तक निकाल सकते हैं। अगर आपको एक आता है तो दूसरा फॉर्मूला आप निकाल सकते हो। जैसे साइन ए प्लस बी का आता है, कॉस ए प्लस बी का ऐसे निकाल सकते हो, साइन ए माइनस बी का आता है, कॉस ए माइनस बी का ऐसे करके निकाल सकते हो। समझ गए हो ना। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर इक्कीसवें क्वेश्चन की ओर। इक्कीसवां क्वेश्चन क्या है ज़रा, क्योंकि पहले आपको क्वेश्चन समझना जरूरी है। क्वेश्चन कोई खास ऐसा है नहीं, लेकिन फिलहाल देख लो। चलो पहले हिंदी मीडियम वाले फिर इंग्लिश वाले। कह रहा है क्या कोई ऐसा फलन हो सकता है जो प्रत्येक बिंदु पर सतत हो, यानी वो सतत तो हो हर जगह पर, लेकिन दो बिंदुओं पर, केवल दो बिंदुओं पर अवकलनीय ना हो। बस इतना कहा है। English medium, does there exist a function which is continuous everywhere. कह रहा है कि कोई ऐसा फलन हो सकता है फंक्शन जो कंटिन्यूअस हो हर जगह पर, लेकिन डिफरेंशिएबल ना हो, वो भी सिर्फ दो पॉइंट्स पर। तो ऐसा फंक्शन आपका डिटर्मिनेंट के फॉर्म में हो सकता है। कौन सा, ये f x equal to mod x minus A plus mod x minus B. ये ऐसा फंक्शन है जो कंटिन्यूअस होगा, यानी which is continuous everywhere but x but not differentiable at x equal to A and x equal to B. यानी वो x इक्वल टू ए और x इक्वल टू बी पर, यहाँ ए और बी रखने पर क्या नहीं होगा, अवकलनीय नहीं होगा, यानी डिफरेंशिएबल नहीं होगा। बाकी सब जगह पर वो डिफरेंशिएबल होगा और कंटिन्यूअस तो वो हर जगह पर होगा। तो ये ऐसा फंक्शन अगर आप चाहो तो इसको चेक कर सकते हो, सॉल्व करना आपको आता है कैसे कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबिलिटी चेक करते हैं। शुरू में मैंने आपको सिखाया था कंटिन्यूअस के लिए आपको पता है L H L, R H L और एफ ए, इन तीनों पर दिखाना पड़ता है, एफ सी मान लेना। और डिफरेंशिएबल के लिए एल एच डी और आर एच डी दोनों को इक्वल दिखाना होता है। आप चाहो तो कंटिन्यूअस दिखाओ पहले, डिफरेंशियल दिखाओ पहले, फिर x इक्वल टू ए पर दिखाओ तो नहीं दिखेगा, और x इक्वल टू बी पर दिखाओ तो नहीं दिखेगा, बाकी सब जगह दिखेगा।
समझ गए ना? तो ये खाली एक एग्जाम्पल हमने ऐसा दे दिया है, ऐसा क्वेश्चन कभी एग्जाम में आता नहीं है, आया तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन, ऐसे आपको एक फंक्शन दिया है डिटर्मिनेंट के फॉर्म में, डिटर्मिनेंट मतलब सारणिक के रूप में, दूसरा चैप्टर था सारणिक, दूसरा या तीसरा चैप्टर जो भी था, ठीक है, तो उसमें आपने पढ़ा होगा आपका, ठीक है, यानी मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट वाले चैप्टर में, आव्यूह और सारणिक वाले चैप्टर में इस तरह से दिया है और कह रहा है कि आपको सिद्ध करना है D Y by D x जब निकालते हो तो ये आता है वो, यानी सिर्फ ऊपर ऊपर वाले ही डैश में है, बाकी नहीं है। हल करो कह रहा है। अब कई बच्चे ऐसा करते हैं एग्जाम में ये लिखते हैं और अवकलन करने पर सीधे नीचे वाला लिख देते हैं। अब अगर डायरेक्ट ही अगर एक लाइन में हो जाता तो पेपर में क्यों देता एग्जामिनर? तो ऐसा क्वेश्चन आता है पेपर में, आया हुआ है, इसलिए ध्यान रखना, आसान है, बस थोड़ा समझना है। सबसे पहले इसको हल करो। तो आपने y equals to f x लिया, ये ये छिपे, ये गुणा हुआ m into c minus n into b हो गया। फिर आपने ये लिया, माइनस का चिन्ह लिया और इसको छिपाया, इसको छिपाया, l into c a into n, तो एल इंटू सी और एन इंटू ए, ठीक है। फिर तीसरा लिया ये प्लस का और इसको और इसको छिपाया, ये बचे तो l b minus m a, ये हो गया। अब अवकलन करो, क्योंकि अब अब तो बन गई ना समीकरण, ऐसे सारणिक का अवकलन करना तो आपको आता नहीं होगा, हमने सीखा भी नहीं है, लेकिन इसका अवकलन तो हमने सीखा है ना, ऐसी कोई समीकरण हमें दे दे तो कम कर लेंगे तुरंत। अब करा हमने x के सापेक्ष अवकलन यानी differentiate with respect to x, y का हो गया d y by d x, f x का एफ डैश एक्स, और ये आपका क्या है, कांस्टेंट है, अचर है, ये संख्या है ये एक तरह से, ठीक है, तो ऐसा ही रहेगा। फिर जी एक्स का जी डैश एक्स और ये फिर से ऐसा ही रहेगा, एच एक्स का एच डैश एक्स और ये ऐसे रहेगा, क्योंकि ये तो क्या है एक आपका अचर है, जैसे टू एक्स स्क्वायर होता है ना, अब अवकलन करोगे तो टू तो ऐसे रखोगे ना, एक्स स्क्वायर का करोगे टू एक्स, सेम है, ये टू जो है ये बड़ी चीज़ें हैं, ठीक है। बस अब वापस इसको हम ऐसा ही लिख सकते हैं, इसको हमने वापस इसी रूप में लिख दिया, यानी जो ये फर्स्ट वाला था ये फर्स्ट फर्स्ट वाले यहाँ आ गए, और ये जो है इनसे एल एम एन और ए बी सी बनेगा, इसको हल करके देखो यही आएगा वापस, तो अब सिद्ध हो गया अप्रूव्ड, समझ गए ना। तो ऐसा क्वेश्चन था आसान सा। लास्ट क्वेश्चन है तेईसवां, वाई इक्वल टू ए की power a cos inverse x. देखो दो तरह से इस चीज़ को दर्शाना है आपको, इनकी जगह मान रखो और जीरो निकालो। एक तरीका तो मैं करके दिखाऊंगा जो अच्छा वाला है, एक तरीका जो आप चाहते हो कि आपसे ना बने क्वेश्चन तो क्या करोगे, इससे d y by d x निकालेंगे हम लोग, वो कैसे निकालेंगे अभी देखेंगे। यहाँ रखोगे d two y d x two निकालेंगे, उसके बाद वो यहाँ रखोगे और पूरे को हल करोगे तो उत्तर जीरो आना चाहिए। सबसे आसान तरीका, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा तरीका कि मैं इसको हल कर रहा हूँ, d y by d x निकाल रहा हूँ और उसके साथ ही कुछ ऐसा काम करूँगा आगे को कि आंसर में ये पूरा खुद ही आ जाए।
अब आपकी मर्जी, आपको जो अच्छा लगे दोनों से कर लेना, ठीक है। तो पहले हम करते हैं y इक्वल टू ई की power a cos inverse x। ये मैंने लॉग वाले में बताया था, जहाँ भी ई होता है लॉग और ई अगर हो साथ में तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं और हट जाते हैं। तो हम लोगों को यहाँ लॉग लेना पड़ेगा दोनों तरफ, टेकिंग लॉग यानी लॉग लेने पर log y equal to log of a। अब लॉग और ई तो कट जाएंगे, बचेगा क्या ऊपर का हिस्सा ए कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है। अब अवकलन करोगे लॉग वाई का वन अपॉन वाई, फिर वाई का d y by d x, a ऐसा ही रहेगा, कॉस इनवर्स एक्स का होता है minus one upon under root one minus x square, इसको ए से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया आपका, ठीक है। उसके बाद अब हमने यहाँ पे कुछ काम किया, वाई को इधर भेज दिया, minus a y upon under root one minus x square, ये रहा। अब देखो मैंने दोनों तरफ स्क्वायर किया है, नहीं वर्ग किया है दोनों तरफ। क्यों किया है? क्योंकि वर्ग करने पर क्या होगा ना, ये जो है अंडर रूट हट जाएगा इसके अंदर का, और जो हाँ अंडर रूट हट जाएगा और ये वन माइनस एक्स स्क्वायर आएगा। और आप देख रहे होगे कि हाँ आंसर में वन माइनस एक्स स्क्वायर है, कैसा चाहिए हमको, तो इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पर स्क्वायर किया दोनों तरफ, इधर भी इधर भी, ठीक है। स्क्वायर करने से क्या हुआ कि यहाँ एक माइनस हट गया और सारे स्क्वायर हो गया और नीचे वाले में अंडर रूट हट गया। फिर दोबारा से अवकलन अब करेंगे, अभी फ़िलहाल पहले वन माइनस एक्स स्क्वायर को इधर भेज दिया ये। अब अवकलन किया एक्स के सापेक्ष। अब आपको पता है पहला फलन दूसरा फलन, तो पहला ऐसे रहेगा, दूसरे का करोगे तो two d y by d x की घात एक कम हो जाएगी ये, फिर d y by d x का भी करोगे अंदर वाले का तो d two y d x two होगा। यही इंपॉर्टेंट है, हाँ ध्यान देना। इसका करोगे तो पहले तो एन एक्स की पावर एन वाला सूत्र लगेगा, एन एक्स की घात एन माइनस वन, टू आगे आया, घात एक कम हो गई। फिर अंदर d y by d x है उसका करोगे तो उसका d two y d x two होता है, ठीक है। फिर आएगा पहला ये दूसरा फलन, और पहले का करोगे तो वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स हो जाएगा। फिर ऐसे ए स्क्वायर तो अचर है, वाई स्क्वायर का करोगे तो टू वाई आएगा पहले, घात एक कम, फिर वाई का करोगे तो अंदर d y by d x आएगा। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमने क्या काम किया, देखो इस पूरे में टू भी दिख रहा होगा आपको, एक टर्म ये है एक ये है, तो एक तो टू दिख रहा है यहाँ और एक d y by d x का स्क्वायर यहाँ है, एक घात यहाँ है, तो एक आ सकता है बाहर। तो हमने two d y by d x बाहर ले लिया, एक टू और एक ये ले लिया, तो बचा क्या वन माइनस एक्स स्क्वायर और d two y d x two, ठीक है। और इधर साइड टू ले लिया है तो माइनस एक्स बचा, और इसमें से एक घात ले लिया तो एक ही घात बची, और ये तो ऐसा ही रहा, ठीक है। अब इससे हुआ क्या कि एक टू से टू कट गया और d y by d x से d y by d x cut गया, थोड़ा आसान हो गया क्वेश्चन। तो अब जो बचा वो इस तरह से बचा। फिर एक्स इसको इधर ले आओगे तो ये भी माइनस ए स्क्वायर वाई होगा और इक्वल्स टू जीरो। अब देखो जरा यही चीज़ हमें निकालनी थी, तो हमने उसी को हल करते हुए आंसर निकाल दिया है। ये पहला काम। दूसरा काम, अगर आप चाहो, आपको लगता हो ऐसा ना हो करना है हमें, तो ये d y by d x है, एक बार और अवकलन करो d two y d x two आएगा। दोनों का मान कहाँ रख दो, इसके एल एच एस में रख दो, यहाँ इसकी जगह रख दो और इसकी जगह, और हल करो, और वाई की जगह यहाँ वाई की जगह भी रख दो वाई का मान, हल करो, पूरा आंसर जो है वो जीरो आना चाहिए, लास्ट में जीरो आएगा। तो वो मैंने करा नहीं क्योंकि वो आसान है, वो कोई भी कर सकता है, अगर ना आए तो पूछ लेना।
ठीक है, दूसरा तरीका ये वाला है जो मैंने बताया। ऐसा मत करना कि यही तरीका सीखा, दूसरा सीखा ही नहीं जो मैंने नहीं कराया। वो भी सीख लेना, कई बार एग्जाम में जब ऐसे ना बने तो उससे कर लेना। कई बार ऐसा होता है एग्जाम में टाइम हमारे पास बच जाता है, लेकिन हमने दूसरी मेथड जो नहीं सीखी है उस वजह से क्वेश्चन छूट जाता है। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, या तो इस मेथड की बहुत प्रैक्टिस कर लो और समझ जाओ, या फिर आप दूसरी मेथड को भी साथ में याद रखो। ठीक है, तो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, पूरा काम कंप्लीट करके मुझे भेजना है और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले में मैं कल अब आपको क्वेश्चन आंसर के फ़ोटोज़ भेज दूंगा, उन इस चैप्टर से रिलेटेड जितने पेपर में आए हुए हैं उन सभी को कंप्लीट करना, और फिर नया चैप्टर शुरू करेंगे मंडे से। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।